दोस्तों मैं हूँ डोक्टर मुशर्णाफ हुसैन और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं विटामिन B12 की कमी और उससे होने वाली बिमारियों के पारे में विटामिन B12 आपके शेरीर के लिए बहुत ही जरूरी विटामिन है जो बोड़ी के बहुत सारे और बहुत ही important functions को चलाने के लिए खासतोर से आपके nervous system के लिए बहुत ही जरूरी विटामिन होता है अब एक आरेनी यह है कि vitamin B12 जो है वो जादा तर non-vegetarian food में ही पाया जाता है और अक्सर vegetarian लोगों में vitamin B12 की deficiency हो जाती है यहां तक के हिंदुस्तान में करीब 47% population ऐसी है जिनके अंदर vitamin B12 की deficiency होती है या कमी होती है अब एक question यहां पर आ जाता है यह ठीक है non-vegetarians को तो असानी से मिल जाता है vitamin B12 vegetarian इस ऐसा क्या खाएं वो vitamin B12 की कमी को कैसा पूरा करें तो इस वीडियो में हम यही बात करेंगे और हम पहले शुरुआत करेंगे एक तो vitamin B12 की कमी के इसके अलावा और क्या कारण हो सकते हैं vitamin B12 की कमी के लक्षण क्या हो सकते हैं और आपको वो कौन-कौन से vegetarian भोजन है जिससे आपको vitamin B12 की मात्रा मिल सकती है और आप vitamin B12 की कमी को पूरा कर सकते हैं और बहुत बड़ी विमारियों से अपने आपको बचा के रह सकता है तो आईए शुरुआत करते हैं तो विटामीन B12 की कमी का मुख्य कारण एक तो आपने जान लिया कि एक्चल में नोन वेजिटेरियन भोजन में विटामीन B12 अच्छी मातरा में होता है तो हो सकता है अगर आप वेजिटेरियन हैं तो आपके अंदर विटामीन B12 की कमी हो इसके लावा कुछ बिमारिया भी होती है जिनके कारण विटामीन B12 की कमी हो जाती है या आपके शेरिर में विटामीन B12 एब्सोर्ब भी नहीं हो पाता है एक कारण होता है gastritis, क्योंकि HCL जो आपके पेट के अंदर होता है वो vitamin B12 के absorption में बहुत बड़ा role play करता है और दूसरा का एक विमारी होती है parnesius anemia उसके कारण भी vitamin B12 का absorption कम हो जाता है Crohn's disease में या जिन लोगों को bypass surgery होता है gastric bypass surgery होता है वजन कम करने के लिए उनके अंदर भी vitamin B12 का absorption कम हो जाता है अब हम आगे बात करेंगे कि vitamin B12 की कमी से actual में दिक्कते क्या होती है लक्षन क्या होते है इसके और बिमारिया कौन कौन से होती है अगर हम physiological symptoms की बात करते हैं तो उसमें सबसे common है ठकावट, fatigue आप ठकावट महसूस करने लगता है मरीज अगर vitamin B12 की कमी होती है उसके अलावा मरीज को उल्टी का मन, nausea, मतली जैसे लक्षन आते रहते हैं और मरीज का वजन कम होना शुरू हो जाता है मुह के अंदर जल्दी जल्दी चाले आना जिसको मुह आना भी कहते है या apthos, ulcers का develop हो जाना वो जल्दी से ठीक नहीं होते अगर आपको vitamin B12 की deficiency लगतार बनी रहती है तीसरा, खून कम बनना क्योंकि vitamin B12 जो है वो iron के absorption को बढ़ाता है अगर vitamin B12 आपके शरीर के अंदर कम होगा तो फिर आपको macrocytic anemia होने की chances बढ़ जाएंगे आपके अंदर खून नहीं बनेगा जिससे आप pale दिखेंगे आपका skin का जो है वो glow चला जाएगा ये सारे लक्षण आएंगे उसके अलाबा vitamin B12 की कमिसे constipation भी होता है और आपको guess जादा बनने लगता है indigestion भी होता है अब बात करते है neurological लक्षणों के बारे में actual में vitamin B12 आपके central nervous system या जितनी भी नसे हैं आपके शरीर के अंदर उनको सुचारी रूप से चलाने के लिए बहुत ही जरूरी vitamin होता है अगर vitamin B12 की कमी है तो मरीज को paralysis तक भी हो सकता है तो इसके जो neurological symptoms होते हैं उसमें बहुत common है जिसे पैरों में जंजनाट होना जल्दी हाथ-पैरों का सुन हो जाना एडियोमर पैरों में दर्द महसूस होना सर में भारीपन रहना headache जल्दी-जल्दी होना और कुछ cases में vision की problem होना यानि कि नजर पे भी आपके देखने की शमता बे भी उसका असर पढ़ना उसके अलावा vitamin B12 की कमी से memory loss भी होता है आपको चीजे जल्दी से याद नहीं रहती है आप भूलने लगते हैं इसकी वज़े से mood swings होते हैं और मरीज जो है वो depression में भी चला जाता है और बड़ा common है vitamin B12 की वज़े से depression में चले जाना और एक और बड़ी बात कि अगर vitamin B12 की वज़े से जो neurological symptoms develop हो जाते हैं या जो कमिया पैदा हो जाती हैं उनको reverse करना वापिस ठीक करना थोड़ा मुश्किल होता है तो इसलिए vitamin B12 की deficiency या कमी बिल्कुल भी ना होने दे अब सवाल गूंफिर के वही आ जाता है कि फिर vegetarian क्या करें vegetarian क्या खाएं अगर non-veg food में ही vitamin B12 होता है तो ऐसे vegetarian food कौन-कौन से हैं जिनको vegetarians खाके vitamin B12 की कमी को पूरा कर सकते हैं एक-एक करके हम उन भोजनों के बारे में बात करेंगे जो vegetarian लोग खा सकते हैं और vitamin B12 की deficiency को कम कर सकते हैं तो उसमें जो सबसे पहला food item होता है जो product होता है वो होता है दूद दूद का एक glass करीब आपको दिन भर की 50% vitamin B12 की जो जरूत होती है उसको पूरा कर सकता है तो vegetarian लोग रोजाना एक glass दूद जरूर पिये जिससे आप vitamin B12 deficiency को overcome कर सकते हैं vitamin B12 की कमी को दूर कर सकते हैं उसके अलावा बाकी जो dairy products हैं चाहें उसमें दही है पनीर है या दूसरे जो दूद से बने products हैं वो भी आप अपने भोजन में इस्तमाल करें तो vitamin B12 आपको अच्छी मात्रा में मिल जाएगा दूसरा अगर आप agitarian है अगर आप अंडा खा सकते हैं बहुत सारे vegetarian अंडा भी नहीं खाते हैं तो आप अगर रोज एक अंडा खाएंगे एक से दो अंडा अगर आप खा लेते हैं तो वो भी आपकी vitamin B12 की कमी को पूरा करेगा करीब 0.6 microgram vitamin B12 एक अंडे में पाया जाता है मगर ये बात यहां ध्यान देने वाली है कि जो उसका पीला भाग है उसी के अंडर vitamin B12 की मात्रा होती है तो इसलिए आपको पूरा अंडा खाना पड़ेगा अगर आप सिर्फ सफेद भाग खाएंगे तो आपको vitamin B12 नहीं मिलेगा और एक अंडा करीब आपकी दिन बर की 25% vitamin B12 की requirement को पूरा कर देता है उसके लावा कुछ सबजियां है जिनके अंडर vitamin B12 पाया जाता है बहुत जादा नहीं होता है लेकिन होता जरूर है पर अगर आप लगतार इन सबजियों को सबजी के तोर पे सलाथ के तोर पे इस्तमाल करना शुरू करेंगे तो आप vitamin B12 की deficiency को ये कमी को आसानी से पूरा कर सकते है उसमें जो सबसे बड़ा रोल है वो होता है पालक का पालक के अंदर vitamin B12 काफी अच्छी मात्रा में पाया जाता है लेकिन ये ध्यां रखें कि पालक को काटने से पहले ही दुले अगर आप पालक को काटने के बाद दुलेंगे तो उसका vitamin B12 निकल जाएगा क्योंकि vitamin B12 जो है वो water soluble होता है पानी में मिल जाता है तो इसलिए पालक को काटने से पहले ही दुले और उसके बाद तिर उसको काटे और उसकी सबजी बनाया या आप सलाथ के तोर पर इस्तमाल करें तो इससे भी आपका vitamin B12 की कमी काफियत तक पूरी हो जाएगी उसके अलावा चुकंदर गाजर इनके अंदर भी vitamin B12 की मातरा पाई जाती है आप दोनों को सलाथ के तोर पर सबजी के तोर पर कच्चे जैसे भी आप खाना चाहें वैसे खा सकते हैं तो आप अपनी रूटीन डाइट में चुकंदर और गाजर का इस्तमाल बढ़ा दे चने के अंदर भी vitamin B12 पाया जाता है उसके अलावा एक जो बड़ा सोर्स होता है बट इसमें थोड़ी आपको मैनत करनी पड़ेगी वो हता है sprouted डाले जो भी डाले हैं चने भी हो सकते हैं मसूर मूं इस तरह की जो डाले हैं उनका कम से कम 24 से 48 गंटे का sprouted डाले अगर आप इस्तमाल करेंगी तो इनके अंदर vitamin B12 काफी अच्छी मात्रा में पाया जाता है sprouts कैसे बनाएं या आप देख सकते हैं उपर i button में जाके या description में आपको एक video मिल जाएगा जो मैंने पहले बनाया था उसको भी आप check out कर सकते हैं अगर vitamin B12 की कमी लगतार बनी रहे तो उसके बड़े नुक्सान क्या हो सकता है उसमें होता है peripheral neuropathy जो हमने बात की कि आपकी जो नसे है वो काम करना छोड़ देती हैं मरीज को paralysis हो सकता है आपको urine या आपका जो toilet है वो incontinence हो सकता है कि अपने आप ही निकलना शुरू हो जाए आपका control चला जाता है मरीज का urine से पेशाब से और toilet से विस्तर में ही वो पेशाबे toilet कर लेता है उसके अलावा मर्दों में erectile disfunctions भी हो जाता है और memory loss हो जाता है तो यह इसके बड़े नुक्सान है इसलिए vitamin B12 की कमी को पूरा जरूर करके रखें उसके अलावा vitamin B12 की supplements भी आते हैं बट उसके लिए आपको अपने doctor से मिलना पड़ेगा अपने doctor की सला से आप vitamin B12 के tablet, capsule या दूसरे resources से जो vitamin B12 मिल सकता उनको भी आप इस्तमाल कर सकते हैं तो दोस्तों मुझे अमीद है आपको ये वीडियो जानकारी बरा लगा होगा आपने जरूर इसके कुछ सीखा होगा अगर वाकिए जानकारी आपको अच्छी लगी उसको like जरूर कर लेना वीडियो को और जादे जादे लोगों को उसको share करें चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो subscribe करना भी ना भूले bell icon का button जरूर दबाले so that is तरह की health informative videos आपको समय के मिल करें थैंक यू एन्यवाद